हलो एबरिवरन, कैसे हैं आप सब? फाइनली इक्जाम के घड़ी नजदीक आती जा रही है UPPCS और MPPCS दोनों के इक्जाम काफी नजदीक है MPPSC का नोटिफिकेशन अभी चल रहा है, फॉर्म भरे जा रहा है UPPCS का exam नस्दीक आ रहा है फॉर्म भर चुके हैं आप सब तो जो भी चात्र बहुत seriously त्यारी कर रहे है आज जो है काफी कम समय बचा है यहां तक कि यह दि मेरे दृष्टी कोर्ट से देखे तो 20 दिन का समय UPPCS exam पे बचा हुआ है 20 दिन जिस पे आप productive तरीके से काम कर सकते है और MPPSC का exam जो है आपका वो भी बहुत कम समय बाद वो भी जो है आपका exam होने वाला है ठीक है तो UPPCS के बाद वो exam है तो दोनों से जुड़े चात्र बड़ी संख्या में चात्र जितने भी हिंदी माध्यम से जुड़े हुए चात्र है सब हमारे साथ जुड़ कर त्यारी कर रहे है तो finally उनको लेकर के जो विसेश मेरे द्वारा जो आप लोग को सुझाओ सलाह या जो भी विसेश मेरे द्वारा आप लोग के लिए कारे किया जाना है उसको लेकर मैं आप पूरे आपको complete जानकारी देने वाला हूँ इसलिए गंभीरता से मुझे सुनिएगा और प्रयास करिएगा जो चीज़े मैं बताओं उन्हें अमाल में लाईएगा मैं यहाँ पर सबसे पहले जितने भी छात्र संस्था के द्वारा जुड़कर तैयारी कर रहे हैं उनको तीन कटेग्री में विभाजित कर रहा हूँ तीन वर्गों में विभाजित कर रहा हूँ ठीक है पहला वर्ग उन छात्रों का है जो हमारे साथ विवस्थित जुड़ करके तयारी कर रहे थे online batch से तो पहली category में online batch से जुड़े हुए बच्चे यहाँ पर आते हैं ठीक है यह सारे बच्चे वो हैं जो हमारे online batch में थे यूपी PCS के काफी बड़ी संख्या में online batch में बच्चे जुड़े हुए हैं और लगातार तयारी कर रहे हैं यह पहली category है इनसे भी मुझे जवाब तलब करना है दूसरी category वो सब छात्र हैं जो YouTube में निरंतर हमारे साथ जुड़ करके तयारी कर रहे हैं प्रतिक्षा रत रहते हैं तो YouTube में जितने भी छात्र हैं उन सभी subscribers और उन से जुड़ी हुई जानकारी इनको भी मैं देने वाला हूं और तीसरी सब से important offline batch में जुड़े हुए छात्र जितने भी छात्र हमारे साथ offline में आकर कि यहां से पढ़े हैं सभी छात्रों में से सब अब जाकर एक्जाम के लिए कुछ लोग परिपक हो गया होंगे और गंबीर हो गया होंगे अब एक्जाम देने की सोच भी रहे होगे ठीक है और form भी भरा होगा maximum छात्रों ने भरा है जो की पुराने चात्र हैं तो इन तीनों को लेकर के सबसे पहले मैं एक discussion करना चाहता हूँ चुकि online batch प्रारम के हुए हमें दो साल हो रहे हैं ठीक है बहुत सारे चात्र ऐसे हैं जो online batch में जुड़ तो गये हैं लेकिन उन्होंने जो अब यहां पर मैं एक चीज क्लियर करना वाद चाहता हूँ जो अभी online batch में जुड़ रहे हैं उन चात्रों की बात में यहां पे नहीं कर रहा हूँ लेकिन मैं उन चात्रों की बात कर रहा हूँ उन लोगों से question mark कर रहा हूँ जो चात्र हमसे जुड़ करके एक साल से तयारी कर रहे हैं और complete से स्लेबस उनका कराए गया है हमने online batch में हमने दो भागों में बाटा है पूरे के पूरे स्लेबस को एक प्रीकम मेंस का स्लेबस आपका देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जिस संसा से आप जुड़े थे पैटर्न तो आपका अपडेट हुए 2018 में अपडेट हुआ 2018 में में मेंस लिखित हुआ और चार पेपर बन गए यह साही चीज़े हमने प्रारम सही कराई थे हमने कभी भी इस चीज़ को लेकर के UPSC पैटर्न को शुरुआत में लेकर चले थे तो इसलिए हमारे चात्र कर लिए प्रिकुर्णि क्कृणि तो वीडियो अपडेट हो रही है थे तो लेक्चर अपडेट किये यह दिए खर農 है जो आपका अदर सेक्ष heps tu class अ ninety-one classes गये और quality अब फिर अपडेट हो रही है ठीक हो चलिए नए बाद में आप लोग कर लीजेगा नए चात्रों के लिए economy economy करवाई गए आपकी रविंसर दौरा भी करआई गए मेरे दौरा भी करआई गए इसक बाद environment का टॉपिक रविंसर ने करवाया इसके अलाव आपका general science में बायोजी करवाए गया मेरे द्वारा रविन सर्वारा दोनों के माध्यम से फिजिक्स भी कराए गया केमिस्ट्री भी कराए गया यह कंप्लीट है सेंसस भी हुआ यूपी स्पेसल भी बहुत अच्छे से कराए गया जितना भी सेक्षन है ठीक है तो आनलाइन बैच में पूर लगबख सारी चीज़े कंप्लीट है इसके अरवा जो में सोनली में जुड़े थे उनको भी हमने बहुत अच्छे से वाल्ड हिस्ट्री मैंने खुद करवाई है इंडियन पोस्ट इंडिपेंडेंस करवाए गया है इंडियन सोसाइटी के टॉपिक अपडेट हो चुके है पूरे कंप्लीट सारे के सारे टॉपिक इसके बाद आपका इंटरनेशन रिलेशन बहुत अच्छे से हो चुका है आपका इथिक्स का पूरा का पूरा टॉपिक हो चुका है इसके बाद जो आपका साइंस एंड टेक बहुत अच्छे से हो चुका इंटरनल सेक्योर्टी की classes अभी update भी की गई और पहले भी कराई गई थी disaster management की classes आपके update हो गई है इसके अलावा आपका जो जो अधर जो भी section है जिसमें से geography को भी physical geography को भी हमिऊपए खंव कुछ involve किया है तो आपका जितना भी बीसाय वस्तु है अभी निबंद बचा हुआ है निबंद भी आपका बहुत जल्द बहुत अच्छे से यह भी अपडेट होने वाला है तो हिंदी का जो बैच है हिंदी के बैच में भी लगबलबक सारे सेक्सान आपके हो गए सीसाइट के बैच में भी मैथ रिजनिंग और कंप्रियंसन का चिप्टर है वो भी आपका बहुत जल्द अभी अपडेट कर देंगे तो ऑनलाइन बैच में तो हमने समगरता से सारी चीज़े कराई हैं मुद्दा इस बात का है कि आपने किया नहीं किया आप में से बहुत सार बच्चे ऐसे हैं जो लगातार काम नहीं कर रहे हैं रेगुलर नहीं है बीच बीच में रेगुलर बनते हैं और फिर नहीं हो पाते हैं रेगुलर होते हैं नहीं रेगुलर हो पाते हैं दोनों चीज़े हैं अब यह आप लोग के उपर हैं आप लोग क्या कर रहे हैं संस्त सवएंट है मुझे भी उन लोगों के बारे में पूरा-पूरा सौन लिस्टेड हैं और जो बच्चें जो तोसमwire रहा है लिमंधा यह अब वह बाया विए सब्वींधा लोग पता है आप लो दो रहे लेकिन इसके बावजूद भी सांस्ता ने अपना काम किया है अपना काम हमने इमानदारी पूरवक किया है ठीक है आपका एप बहुत अच्छे से चलता है आपका वेबसाइट भी बहुत अच्छे कर रहे हैं बहुत सारी बच्छे कर रहे हैं बहुत अच्छे से कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं हैं चीजों को और बहुत और उसका synopsis बनाया होगा सब कुछ किया होगा क्योंकि सब आपको बताया गया कि कैसे आपको short notes बनाने सब कुछ आपके batch में ही वीडियो लगे हुए properly दूसरी बात है YouTube यहाँ पर भी बहुत सारे कारिक्रम हमने चलाए हैं कोई क्रिवीजन में मैंने एक constitution के वेरेक्ट हैं history के topic है master video पूरा series है master video में मैंने आपको economy का master video है Indian geography का master video है world geography का master video है इसके बाद आपका modern history है medieval history है और ancient history है इसके master video है census का master video है आपका Indian polity के master video है यह सब complete हो जाएंगे series complete होने में थोड़ा से समय लगता क्योंकि गुरुवत्ता है उत्ते समागरी आप तक पहुचाई जा रही है current affairs का proper जैसे की magazine निकलती है उसी तरीके से आपके episode निकल रहे है पांच episode में मैंने current अभी तक का 15 September तक का करवाया है अभी आपके कई master video आने वाले हैं चुकि एक्जाम है एक्जाम से पहले मैं हमेशा active रहता हूँ अपने बच्चों के साथ रहता हूँ तो मैं फिर से active होंगा और आपको पर्यावरण का master video current affairs का एक master video और अभी Indian geography का भी master video आपको मिलने वाला है बाहरती है Indian geography final episode आपको मिलने वाला है जोगी दो एपिसोड आ चुके हैं उसमें final बचा है तो final भी करके उसको मैं समाप्त कर दूँगा फिर इसके बाद आपका पर्यावरण का master video और फिर इसके बाद आपका एक master video current affairs का यह दिस्सा में बसता है और मुझे समय मिल पाता है तो निशित तोर पे मैं आप लोगों को general science का biology का भी master video उप्लब दिकरा दूँगा इतना मैं भी आप लोगों के लिए बिल्कुल तयार बैटा हूँ और करवाना है मुझे इसके अलावा कुछ और विक्तिगत इस तर पर हो सका जो राय मुझे देनी होगी आपके exam को ले करके देखो minus marking से कैसे बचे हैं उसको लेकर एक proper video आप लोगों को मैंने provide करा है कि कैसे आप negative marking से बचेंगे उसको लेकर पूरा पूरी class है उसको आपको देखना चाहिए उसे आपको देखना है ठीक है तो YouTube पे भी जितने भी कारिक्टरम है ये बहुत बहतरीन तरीके से आप तक उपलब्द होने वाले हैं जितने भी UPPSC से जुड़े हुए चात्र है और MPPSC के चात्र है जो current affairs और बाकी मेरे master वीडियो पड़े हैं वो आप लोग सब exam के temperate पे देखके जाएंगे और जो अभी आएंगे उन पर भी आप लोग अच्छे से काम करेंगे ऑफलाइन बैच के जितने भी बच्चे हैं जो पुराने बच्चे हैं अब जाकर के वो तैयार हो रहा है रेडियो इसके अलावा हमने और जो प्रेयास किये हैं जैसे optional subject में हो सकता है आप लोग को संस्ता के दौरा कुछ optional नहीं मिल रहा है जिस sociology है हिंदी साहित है या फिर others optional है बहुत जल्द उनकी book kit आपको अब label करा देंगे अजाद publication के platform पे वहां से आप लोग तैयारी कर सकते हैं कोई के exam नहीं होते मैं आपके साथ रहूंगा और आप लोगों से मैंने से तोर पे यहां पर कुछ बेहतरीन कारिक्राम आप लोगों के लिए इसावधी मिलाओंगा जो आप लोगों को benefit करें जिसमें master video सबसे बड़े मदद है master video के तोर पे सबसे बड़ी मदद करूंगा आपक लेकिन जो चात्र हमाएं साथ एक साल से ज्यादा time से जुड़े हुए हैं जिनोंने precommence complete कर लिया हो मेंस only complete कर लिया है ठीक है इन दोनों चात्रों से मेरी एक ही गुजारी से कि अच्छे से जो पढ़ाया गया है उसे revise करिए उसे revise करिए उसे revise करिए अंतिम समय है पिछले स के current affairs और इसके बाद जो मेरे master वीडियो आएंगे वो सारे आप देखके जाएंगे आपका काम होगा यह पूरी तरीके से ध्यान रखें जिस संस्ता से आप जुड़े हैं वह संस्ता बहुत प्रतिबद्द है आपके लिए करके और लगातार में हमेशा जब भी एक्जाम आ कर guide करूंगा UPPCS में अभी समय है यदि आप प्रापर त्यारी में करें MPSC और UPPCS में तो बहुत अच्छी तैयरी होसकती है Boston में मैं आप लों के साथ जुड़ करके बहुत अच्छे से आप लों को सारी चीजे बढ़ाऊ बताऊंगा आप लोग की पूरी मदद करूँगा बस यह है कि आप लोग निरंतरता के साथ मेरे साथ जुड़ करके तैयरी करें और मेहनत करें समझ रहे मेरी बात को निशित तौर पर चीजों को समझेंगे आप और लगातार जुड़ करके हम एक दूसरे की मेहनत के साथ बहुत अच्छे से सहयोग करेंगे और अच्छे हो जाए जो बच्चे यहां से कर चुके हैं कोर्स कंप्रेट हो चुका है और जो यूटुब बाले हैं वह भी एक्टिव हो जाएं मैं आप लोगों के लिए अभी कुछ अभी दो चार देश्ट दो चार शह दिन मैं रिसर्च करूंगा प्रॉपर ली रिसर्च इस तरकी कि अ अब इस साल पर क्या संभावना हैं फिर आपके मास्टर वीडियो आने लग जाएंगे नॉम्बर के अंतिम सप्ता में एक मास्टर वीडियो आपको मिलेगा पका दिसंबर में दो मास्टर वीडियो आपको मिलेंगे तीन मास्टर वीडियो देनी की मेरी पूरी पर संभाव यूपी स्पेसल का मैं दे चुका हूं यूपी स्पेसल का दे चुका हूं मैं उसमें देखने वाला हूं कि कुछ बचा होगा तो एक मास्टर वीडियो और बन जाएगा लेकिन इसके बावजूद भी और दो उसमें में सारी चीज़े हैं और लग करके काम करेंगे ठीक है चले बहुत-बहुत सुक्रिया धन्यवाद अच्छे से पढ़ाई करिए समय अभी बहुत अच्छा चल रहा है मौसम आपके अनकूल है थोड़ा सा ठंड बढ़ रही है तो स्वास्त को भी वातानुकूलित करिए वाता हो करके पढ़िए जितना हो पाएगा उतना अच्छे से करके जाएंगे ठीक है तो आप मैं आपको निश्यत तोर पर गाइड करने वाला हूं इसावदी में और गाइड करके आपको चीज़े को बताता जाओं चीक है चले बहुत-बहुत सुक्रिया धन्यवाद